है गाईज वेलकम बेक टू जॉप्साव चलल तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे हाउ टू पास MDU University exam तो MDU University महारशी दैनन उनिवरसिटी के जो exam है वो आप कैसे पास कर सकते हैं in just 15 डेज पंदर दिन के अंदर अगर आप रेगुलर स्टुडेंट है या फिर आप open से कर रहे हैं या फिर distance learning से कर रहे हैं सब केसिस में formula काम आएगा तो यह कुछ मैं पास टिप्स आपको बताने वाला हूं जिनसे आप MDU में पास ही नहीं बलकि maximum score कर सकते हैं बढ़िया score कर सकते हैं सबसे पहली चीज हैंड राइटिंग हैंड राइटिंग एक ऐसा में फेक्टर है जो के चेकर के माइन को अच्छा या बुरा बना सकता है सबसे पहली चीज आपको यहां रखनी है यू शुड हैव अ गुड हैंड राइटिंग देखिए अगर थोड़ी बहुत बैड भी चल जाती है लेकिन जो पूरी बैड होती है वो एक्जामिनर क्या करता है उसको पढ़ता है आपको नमबर कम देता है या फिर पूरा काट सबसे पहली चीज आपकी जो हैंड राइटिंग होने चाहिए वह अच्छी होने चाहिए बढ़िया होने चाहिए तो गुड हैंड राइटिंग फर्स टैप सेकिंड पॉइंट एमड्यू के अंदर अच्छे नमब लाने का गुड हैंड राइटिंग प्लस में डीटेल यहां डीटेल कंटेंट का मतलब यह है जैसे कि आप पढ़ते हैं तो पढ़ने से मेरा मतलब यह है कि आप पढ़िये लेकिन आप उसको एक अच्छे वे में पढ़िये जैसे कि पॉइंट वाइस पढ़िये पॉइंट वाइस पढ़िये तो आपको हमेशा क्या रहे का पॉ 36 sheets होती है, try to fill all sheet as much as possible and third tip ये है, try to answer 10 marks question in 3 to 4 pages and 20 marks question in 8 pages, आपको 20 marks से question में 8 pages बढ़ने है, 10 marks के में 4 pages बढ़ने है, उसके बाद 4 तिम मेरी ये है, Diagrams, जितने diagram बन सकते हैं, जिसे बहुतर subject होते हैं, बीटक के अंदर, तो वो चीज़ ये है कि आप diagram के साथ explanation देंगे, तो आपके marks मिलने के chances जो होंगे हो, बहुत बढ़िया रहेंगे, बहुत अच्छे रहेंगे, तो आप एक चीज़ धिहान रखे कि मतलब, आप diagram भी बना या फिर आप try to learn concept with diagram itself, तो ये चीज़ बहुत ही important थी, and first and last tip जो भी हमारी last tip बची है, वो ये है कि content पढ़े, content पढ़ना एक बड़ी चीज़ होती है, आप अपने college के notes प्रफर कर सकते हैं, college के notes प्रफर कर सकते हैं, और उसके बाद college के notes plus में, आप कोई सी भी books, आप देख प्रफर करीगी होती हैं, कि आप इस book से content पर सकते हैं, और उससे आपको बहुत ही help मिल जाएगी, तो ये चीज़े आपको पता होने चाहिए, कि कहां से पढ़ना है, कहां से नहीं पढ़ना, और भी कुछ additional tip में आपको देना चाहूंगा, एक और additional tip है, जो कि बहुत important है, आ आप से main चीज, answer भी आप point में लिखे, और point में जिसी के आप डालेंगे, A, B, C, D, E, F, G point करके डालेंगे, क्योंकि आप 1, 2, 3, लिखें, कोई 10 मसा question है, तो ये उमीद कर जाती है, कि आपको 7 to 8 point लिखे, आप 1, 2, 3, 4, 5, आपको 5 point ही आते हैं, 1, 2, 3, 4, 5 लिख रहे हैं आ या तो आप dot dot करके points बनाईए, या तो आप hash करके points बनाईए, या तो A, B, C, D करके बनाईए, तो एक अच्छी वेम है, और try to highlight main points, आपकी तो main points होते हैं, मालनों कोई अच्छी तरह चीज आपको आती है, उसमें कोई mistake नी हो सकती, तो आपको underline कर सकते हैं, and use all, आप कोई स pink, कोई साथ भी pen यूज़ कर सकते हैं, आप underline के लिए, और हमेशा ध्यान रखी है, जो headings है, वो आप black pen से दीजिए, और जो आप answer लिखो गे, वो blue pen से दीजिए, तो यही कुछ important tips दो जो बतानी थी, I hope you like this video, आप जित्रे भी MDU के student, आप किसी भी university के students हो, आपको ये ची mark scan कर सकते हैं, ये मेरा personal experience है, I am also a degree holder, तो आप ये चीज़ा ध्यान रखिए, और follow कीजिए, and I assure you, आप बहुती अच्छे marks ला सकते हैं, so try to share this video as much as possible, ताकि आपके तरह और भी आपके दोस्ट जो हैं, उनको बहुत help मिल सके, so thank you for watching this video, if you like this video, please subscribe to the channel, and hit the bell icon, thank you, jahin, good day.